Welcome to class four. Class four आज हमारा टॉपिक है रूल्स ऑफ डिविजिबिलिटी। ठीक है, पेज नंबर आपका है जी ट्वेंटी। इस पे जो फर्स्ट रूल है वो है divisibility rule for number two. ठीक है कि नंबर टू का जो है वो डिविजिबिलिटी रूल क्या है बेटा। इसके लिए देखें आपका बुक का पेज नंबर है ट्वेंटी, ट्वेंटी पेज के ऊपर रूल नंबर वन है any number with zero two four six and eight at the unit place is divisible by is divisible by two. ठीक है, अगर कोई भी न, आपके पास नंबर है उसके यूनिट प्लेस पे आपके पास है जी ज़ीरो टू फोर सिक्स और एट, ठीक है, तो वो जो नंबर है वो टू पे डिवाइड होगा। इसकी एग्जाम्पल है एक एग्जाम्पल के लिए आपके पास है जी नंबर वन हंड्रेड थर्टी एट। अब इसका जो लास्ट नंबर है वो क्या है, लास्ट डिजिट क्या है जी एट। ठीक है, एट जो है वो टू पे डिवाइड होता है। टू पे डिवाइड करने पे एट का क्या आंसर आया फोर, यानी अगर हम एट को टू पे डिवाइड करते हैं तो आंसर है आपका फोर। इसका मतलब एट जो है वो टू पे डिवाइड हो जाता है। सो अकॉर्डिंग टू रूल जो है आपके वन हंड्रेड थर्टी एट भी टू पे डिवाइड होगा। सेकेंड रूल है जी divisibility rule for number three. ठीक है, इसकी जो डेफिनेशन है पेज नंबर ट्वेंटी के ऊपर ही है आपके पास। रूल नंबर टू है if the digit of any number add up to a number which is divisible by three, यानी अगर आपके पास कोई नंबर है आप उसको ऐड करते हैं, ऐड करने के बाद जो आपके पास नंबर आता है वो थ्री पे डिवाइड हो जाए, ठीक है, then the original number is also divisible by three, तो उसके बाद जो ओरिजिनल नंबर है वो भी थ्री पे डिवाइड होगा। एग्जाम्पल के लिए आपके पास नंबर है जी वन हंड्रेड फाइव, ठीक है, अगर हम one plus zero plus five यानी तीनों नंबर्स को वन हंड्रेड फाइव के तीनों नंबर्स को आपस में प्लस करते हैं, ऐड करते हैं, ठीक है, तो जो नंबर आएगा अगर वो नंबर थ्री पे पूरा डिवाइड हो जाता है, इसका मतलब है कि आपका जो ओरिजिनल नंबर है जो आपको दिया गया है वो भी थ्री पे डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, ये दो रूल्स हैं, इसके अकॉर्डिंग आपका पेज नंबर है twenty two, page number twenty two है बेटा। इसका क्वेश्चन नंबर देखें, question number four, which of the following numbers are divisible by two. ठीक है, आपके पास ये नंबर्स दिए गए हैं, इनमें आपने बताना है कि कौन-कौन से नंबर जो हैं वो टू पे डिवाइड होते हैं। रूल को सामने रखें, इनकी प्रैक्टिस कीजिए। ठीक है, इसी तरह क्वेश्चन नंबर जो फाइव है, which of the following numbers are divisible by three. आपके पास ये जो आपके क्वेश्चन दिए गए हैं ए बी सी और डी पार्ट है इसका, ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव का, इसमें आप ये देखें कि कौन-कौन से नंबर जो हैं वो थ्री पे डिवाइड होते हैं। रूल्स को सामने रखें, इनकी प्रैक्टिस कीजिए, यही एज अ होमवर्क आपके लिए आज की काम वर्क है। ठीक है, thank you.